जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS News के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में तीसरे टेस्ट मुकाबले का चौथा दिन खेला गया, तो आज चौथे दिन मैदान पर क्या क्या हुआ उसी के बारे में पूरी डिटेल जानकारी आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम के बल्लेबाजों और गेंदबाजों को दुनिया के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज और गेंदबाज मानते हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट हमने रखा है बस मात्र 500 लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना। और अगर आप भी हमारे चैनल RS News पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच Sydney Cricket Ground पर चार मैचों की Test सीरीज का तीसरा मुकाबला जारी है, जहां रविवार दस जनवरी को मुकाबले के चौथे दिन का खेल खेला गया, जहां पर ऑस्ट्रेलिया टीम ने अपनी दूसरी पारी में सत्तासी ओवर में पांच विकेट खोकर तीन सौ बारह रन बनाए और इस तरह से मेजबान टीम के पास चार सौ छह रन की बढ़त थी। और इसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने अपनी पारी की घोषणा कर दी और ऐसे में भारत को जीतने के लिए चार सौ सात रनों का लक्ष्य दिया। तो वहीं हम आपको बताएं कि मैच के तीसरे दिन के खेल समाप्त होने तक ऑस्ट्रेलिया की टीम ने उनतीस ओवर में दो विकेट खोकर एक सौ तीन रन बना लिए थे और इस तरह कंगारू टीम के पास एक सौ सत्तानवे रनों की बढ़त थी, जिसके चलते अपनी एक सौ सत्तानवे रनों की बढ़त के आगे आज ऑस्ट्रेलिया की टीम ने खेलना शुरू किया था। और वहीं आज मैदान पर भारतीय गेंदबाजों का दबदबा हम सभी को देखने के लिए नहीं मिला। जी हाँ दोस्तों, दरअसल हुआ ये कि मार्नस लाबुशेन ने तिहत्तर रन बनाए, तो वहीं स्टीव स्मिथ इक्यासी रन बनाकर आउट हुए, तो वहीं कैमरॉन ग्रीन ने चौरासी रन बनाए और टिम पेन उनतालीस रन बनाकर नाबाद पवेलियन लौटे, तो जिसके चलते छह विकेट के नुकसान पर तीन सौ बारह रन ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बनाए। तो वहीं अब भारतीय बल्लेबाज मैदान पर चार सौ सात रन बनाने के लिए उतर चुके हैं, जहां पर आज rohit sharma और शुभमन गिल ने भारतीय टीम को एक बेहतरीन शुरुआत दिलाई। दरअसल आज rohit sharma जहां तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए दिखे, तो वहीं शुभमन गिल ने भी आज इकतीस रन की पारी खेली और वो जोश हेजलवुड की एक गेंद पर टिम पेन के हाथों में अपना कैच थमा बैठे, जिसके चलते शुभमन गिल चौसठ गेंदों में इकतीस रन बनाकर आउट हुए और अपनी इस पारी के दौरान उन्होंने चार चौके लगाए। तो वहीं फिर शुभमन गिल के बाद आउट होने के बाद बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर आए चेतेश्वर पुजारा, जहां पर चेतेश्वर पुजारा ने मिलकर आज rohit sharma के साथ बेहतरीन साझेदारी की और अभी rohit sharma खबर बोले जाने तक चालीस रन के स्कोर पर खेल रहे हैं और चेतेश्वर पुजारा ने अभी बल्लेबाजी शुरू की है। तो ऐसे में दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि भारतीय टीम की बल्लेबाजी को देखते हुए आप आज दस में से कितने अंक देना चाहोगे। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।